नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अक्षे गेजट्स गिलरी में आपका स्वागत करता हूँ और चलिए आज हम सीखेंगे केसे हम एपल के कंप्पीटर्स यानि की आइमेक, इसके लिए सबसे पहले हम ब्राउजर में विंडो 10 का ISO फाइल डाउनलोड करेंगे जो कि आपको माइक्रोसोफ्ट की ओफिशल वेबसाइट पर मिल जाएगी तो चलिए सबसे पहले इसकी डाउनलोड करते हैं माइक्रोसोफ्ट की वेबसाइट पर से डाउनलोड करने का लिंक जोहीं में डिसकिप्शन में आपको दिया हुआ है तो आप वहाँ जाके इसे डाउनलोड कर सकते हैं इसके लिए सबसे पहले आपको इसका एडशन चूज करना पड़ेगा इडिशन चूज करने के बाद इसे आप confirm कर दीजिए उसके बाद यह आपसे product select product language यानि की product की जो लेंग्वेज ही वो रुकायर करेगा इसमें आप अपनी जो language है English वो आप चूज कर सकते हैं फिर यहां से आप उसे confirm कर दीजिए कंफिर्म करने के बाद यह आपको option देगा एक window to 32 bit यानि कि 32 bit अगर आप डाउलोड करना चाते हैं तो यहां से कर सकते हैं या फिर अगर आपका computer 64 bit supportable है तो आप उसे यहां से डाउलोड कर सकते हैं इसके बाद यह आपको downloading option देता है और आपको जो ISO file है वो आपके makebook में या iMac में जो भी आपका Apple का computer उसमें download करने हैं तो चलिए मैं इसे cancel कर देता हूं क्योंकि मैंने यह already download की हुई है और यह file जो है मेरे पास पहले से ही है तो चलिए मैं आपको बता देता हूं यह देखें दोस्तों यह ISO file मैंने पहले से download की हुई है जो की 3.67 GB की है काफी बड़ी file है तो आपको यह करीब आपके internet speed पर depend करता है कि कितना download करने के लिए कितना time लेगी चलिए यह download हो जाने के बाद आपको एक सबसे फ़ले blank pen drive लेना पड़ेगा एक blank pen drive जो की एक minimum 8GB का होना जीए 8GB का मैं require करता हूं तो उस blank pen drive को आप सबसे फ़ले अपने makebook में या iMac में attach कर दीजिए फिर उसको उसके बाद आपको एक app खोलनी पड़ेगी जो की है bootcamp करने के बाद आप इसे सबसे फ़ले continue कर दीजिए continue करने के बाद यहां पर यह आपको ISO file की requirement करेगा मतलब कि जो आपको यहां से चूज करनी है चलिए अपन इसकी file चूज कर लेते हैं इसके बाद ही देखिए मेंकिन तो ऐसे डी विल भी पार्ट पार्टिशन एज मतलब कि इसका पार्टिशन की जो पूंए पार्टिशन की जो इसपेस है वो बता रहा है कितने मतलब आप यहां से घटा और बढ़ा सकते हैं जैसे कि अगर आप विंडो में बहुत सारी अप्लिकेशन बहुत सारे सोफ्टेयर वगेरा लोड करना चाते हैं और इससे बढ़ा सकते हैं तो में यहां 50 GB मेरे लिए सफिसेंटे तो में यहां 50 GB चूस करूँ और चलिए अब इससे इस्टोलेशन यहां से इस्टोल कर देते हैं हां तो दोस्तो जैसा कि आपने देखा इसके बाद यह हमसे बोल रहा है कि यूर कंप्रिटर इसंट रूकनेक्टेट टू एफ पावर सोर्स यानि कि यह हमसे रिक्वाइर कर रहा है कि हम इससे अपने पावर सोर्स से कनेट करें ताकि इस्टोलेशन की टाइम में कहीं शट्डाउन नहों जाए या जैसा कि आप देख सकते हैं हमारी बेटरी की का परसंटेज है काफी कम है 31 परसंट ही होनी बची है तो वह शट्डाउन नहों जाए तो चलिए से सबसें हम पावर सोर्स से कनेट कर देते हैं और अब हम विंडो 10 का इस्टोलेशन जो है चालू कर सकते हैं हमारे 50 GB के स्टोरेज मिक में हैं यह देखी दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यह इसका इस्टोलेशन प्रसेस चालू हो गया है यह बता रहा है अभी यह यह download विंडो supporting software जो है जो की वींडो के support के लिए हमेरा हरी facebook को चीए वह अभी वहां से download कर रहा है तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा विंडो support software पूरा download हो चुका है और ये अभी password की requirement कर रहा है तो चले इसे password दे देते हैं और इसका process फिनिस करते है जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा makebook automatically restart हो गया है क्योंकि और ये अपना Windows 10 का इसमें setup चालू हो गया है तो चले इसे setup शुरू करते हैं इसका Windows 10 installation करने के लिए और जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ Windows 10 का setup start हो गया है तो चलिए setup start करते हैं ये विंडो एक्टिव करने के लिए विंडो की मांग रहा है तो इसे हाल फिलाल के लिए skip कर देते हैं और अब आपके सामने दो option में ज़र आएंगे जो की है Windows 10 Pro and Windows Home आपको बतातों दोस्तों विंडो 10 Pro है एक तरह से इसका business edition आप बाहन सकते हैं इसमें जो की काफी कुछी नया और काफी कुछ एक्स्टा फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं तो मैं इसी के साथ जाना चाहूँगा बट हाँ दोस्तों जब आप प्रोडेक्ट की जब इसकी पर्चेस करेंगे विंडो 10 की अगर विंडो 10 Pro की तो यह आपको विंडो 10 Home से कुछ कोस्ट्ली मिलेगी करें इसे सेलेक्ट कर लेते हैं अब आप देख सकते हैं इसका सर्विस अग्रिमेंट आ गया है तो चल कर लेते हैं और आगे बढ़ते हैं अब यह अब ध्यान से देगी दोस्तों ये हमसे पार्टिश Ne पूछ रहा है किस partition में हम window को install करेंगे तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमने अभी थोड़े देरे पहले एक 50 GB का या एक partition बनाया था window installation करने के लिए जो कि यहां देखने को मिल रहा है इसका नाम होगा boot game के नाम से आप देख सकते हैं boot game तो हमें इसी में अपनी window 10 इस्टोल करनी है पर इसको इस्टोल करने से पहले हमें एक बार इसे format जरूर कर लेना है तो अचले इसे format कर देते हैं format कर लेने के बाद हमारा जो 50 GB जो partition बनाया था इसे हम चूज कर देगे और फिर हम next पे क्लिक करेंगे यह देखें दोस्तों अब यह window installation का next जो प्रोसेस है जिसा में प्रोसेस बोल तकते हैं वो start हो गया है तो यह कुछ time लेगा दोस्तों इसे पूरा हो जाने दीजिए तो जैसे कि आपने देखा इसका पूरा जो प्रोसेस है फिनिज्ड हो चुका है और अब यह window restart हो रही है अब आप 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 तो चले दोस्तों अपना setup पूरा करते हैं और यहां हम express setting यूज़ करेंगे तो चले दोस्तों अपना setup पूरा करते हैं अंपेत्ग आपित्ड है अदेख़चा पूरा करते हैं ज característ सादर करते हैं और यह भी दोस्तों जोस्तों अपना ऊहिस Aaズ यह सक्वादre सुपाने माले कीनिज़ पिandiज़ तो दोस्तों लीजिए आपकी विंडो टेन तयार है अपने मेकबुक प्रो में और आप देख सकते हैं यह पूरी तरह से एक जेनुएन विंडो है यह देखिए सारे फीचर्स और सारे इसके फंक्शन ने बिल्कुल एक तरह से जेनुएन विंडो हमने इसमें अभी इस्टॉल की है और चलिए हाँ आपको बता दें अब आपको विंडो टेन और अपने OS X के बीच में कैसे डिफरेंट चूस करना है कि आपको कौन सा उपरेटिंग सिस्ट पावर की दवाने के बाद आपको option का जो बटने वो प्रेस करके रखना है बस आपके हर iMac में या MacBook में या MacBook Pro में जो जो सभी आपेपल का यूज कर रहे है उसमें उप्शन का बटन होगा और आपको वो प्रेस्टन होगा उसके बाद आप देख सकते हैं यहां पे हमें में Macintosh SSD देखने को मिल रहा है जो कि अपना Apple का Operating System है इसके बाद आप यहाँ विंडो का Operating System देख सकते हैं और हाँ तीसरा आपको एक Option देखने को मिल रहा है जो कि इसके विंडो में थे तो अब अपने Apple के Operating System चलते हैं यहां से हम अपने Macintosh SSD को चूज करके हमारा Apple का Operating System चूज कर सकते हैं और यह हमारा Apple का Operating System ओन नहीं जा रहा है यह देखे दोस्तों यह भी बूट हो रहा है और थोड़े ही देर में आपको यह यहां से एपल का उपरेटिंग सिस्टम जो है ओन हो जाएगा अगर आप विंडो का उपरेटिंग सिस्टम चूज करना चाहते हैं तो वही मैंने जैसे आपको बताया सीच ओन करने के बाद का ALT कमांड जिसे बोलते हैं उसे आप दबा के रखिए की को तो अटोमेटिकली आपको वहां पर दोनों में से एक उप्शन चूज करने का उप्शन शो हो जाएगा मतलब दीजी दोस्तों यह हमारा वापस से एपरेटिंग सिस्टम ओन हो गया है तो फ्रेंस जैसा कि आप अच्छे से यूज कर सकते हैं तो और बताना चाहूँगा दोस्तों आगे हम इसे अपने आपको में सिखा हूँगा कि केसे हम एक ही PC में एक कंप्यूटर में तीन ओप्रेटिंग सिस्टम डाल सकते हैं जैसे कि एपल का iOS, sorry, एपल का OS, Windows 10 या Ubuntu या Cent OS याने कि Linux ओप्रेटि आप पसंद करते हैं चलाना और दोस्तों वीडियो को लाइक, शेर, कमेंट करना ना भूलें तो आप हमें सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों ताकि आपको आगे से आगे इस तरह की वीडियो और इससे की टूटल देखने को मिलें और आप सीख सकें अगर आगर आपको कोई सवाल है और आप कोई क्रिशन पूरना चाहते हैं या आपको कहीं कोई दिक्कत आ रही है तो आप कमेंट बोस्त में बे जीज़क हम से सवाल पूछ सकते हैं मैं आपको पूरी कोशिश करूँगा आपकी सवाल का जहाब देने के लिए तो दन्यवाद दोस्तों वीडियो द देखने के लिए